हेलो नमस्कार एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है टेस्टबुक सुपर कोचिंग के प्लेटफॉर्म पर। आज हम लोग एक बड़ी खास टाइप की मैट्रिक्स के बारे में बात करने जा रहे हैं। आइडेम्पोटेंट मैट्रिसेस मेरे पास किस टाइप की होती हैं। आप लोग जानते हैं कि रियल लीनियर अपने पास बड़े महत्वपूर्ण टॉपिक रहते हैं और लीनियर में हमारे पास बहुत सारे से क्वेश्चन हैं एग्जाम में जो डिफरेंट टाइप ऑफ मैट्रिसेस के ऊपर पूछे जाते हैं। उनमें से एक टाइप हमारे पास है आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स। आने वाले 10 से 15 मिनट में हम लोग सारी बातें जो इसके लिए महत्वपूर्ण है उनको देखना स्टार्ट करते हैं। हमारे पास एक मैट्रिक्स मान लीजिए ए, जिसमें कि हर एक एंट्री 1/2 है, हाफ हमारे पास है। अगर आप यहाँ पर ए स्क्वायर निकालते हैं तो आप लोग नोटिस कर पाएंगे कि ए स्क्वायर मेरे पास ए के बराबर आ जा रहा है और ऐसी मैट्रिक्स जिसमें मेरे पास A square equal to A आता है, इन्हीं मैट्रिक्स को हम लोग डिफाइन करते हैं हमारी आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स। तो सिंपल सी डेफिनेशन है, एक ऐसी मैट्रिक्स मेरे पास पहली कंडीशन स्क्वायर मैट्रिक्स होनी चाहिए, दूसरी मेरे पास कि ए स्क्वायर जब आप करें वो ए के बराबर आ जाए तो मैट्रिक्स हमारे पास कहलाती है एक आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स। अभी नाम तो हम लोगों ने देख लिया, डिफाइन कर दिया, बट क्या कोई ऐसी मैट्रिक्स होती भी है हमारे पास जो कि आइडेम्पोटेंट बनती हो? एक एग्जांपल आप लोगों ने अभी देखा था, ए हर जगह हाफ ले लो। एक मैट्रिक्स अगर मैं उठा लेता हूं, मान लीजिए ए जीरो मैट्रिक्स, तो आप देख पाएंगे कि ए स्क्वायर भी मेरे पास जीरो मैट्रिक्स ही आने वाला है, which means A square equal to A मेरे पास बन रहा होगा, यानी कि ये भी मेरे पास क्या है, एक आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स। ऐसे ही हमारे पास अगर आप ए को उठा लेते हैं आइडेंटिटी मैट्रिक्स, तो हमारे पास ए स्क्वायर भी बनेगा एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स, यानी कि ये इक्वल टू ए आने वाला है। अब मेरे पास जीरो मैट्रिक्स भी और आइडेंटिटी भी बनती है, क्या एक डायगोनल मैट्रिक्स बनती है। ध्यान से देखना, अगर हमारे पास मैं डायगोनल पर 1 या 0 में से कुछ भी बिठा देता हूं, स्क्वायर होने पे क्या आएगा, 1 स्क्वायर 1 होता है, 0 स्क्वायर 0 होता है मेरे पास, यानी कि वो सेम नंबर बना रहेगा। यानी कि मेरे पास अगर एक मैट्रिक्स आप लोग लेते हैं n cross n order की, डायगोनल मैट्रिक्स जिसकी एंट्रीज क्या है, 0 या 1 में से कहीं पे कुछ भी यूज कर लो, ऐसी मैट्रिक्स मेरे पास हमेशा बन रही होगी एक idempotent matrix. Then example number 4 बड़ा प्यारा है, ध्यान से देखिए। मैंने एक मैट्रिक्स ए बनाई जिसमें हर एक एंट्री को 1 ले लिया, n cross n order की मैट्रिक्स बनती है। अब यहां पर अगर आप ए स्क्वायर निकालेंगे तो ए स्क्वायर मेरे पास n into ए टाइप का आ रहा होगा, यहां पर ये बात सेटिस्फाई हो रही होगी। अब A square equal to N A है, हम लोग चाहते हैं आइडेम्पोटेंट के लिए n equal to 1 होना चाहिए मेरे पास, यानी कि ये मैट्रिक्स आइडेम्पोटेंट बनेगी if and only if n equal to 1 आएगा। इस बात से हमें थोड़ा मजा नहीं आया, बट इससे एक फायदा होगा, ध्यान से देखना। हम लोग इसी मैट्रिक्स ए का यूज करते हैं और एक नई मैट्रिक्स बनाते हैं मैट्रिक्स बी, जो कि बन रही है 1 बाय n into ए, यानी कि मेरे पास अगर n cross n order की मैट्रिक्स है तो हर एंट्री मेरे पास क्या है, 1 by n, 1 by n, 1 by n, 1 by n। अब यहां पर अगर आप करते हैं बी स्क्वायर, तो बी स्क्वायर क्या बनेगा, 1 बाय एन का स्क्वायर इंटू ए स्क्वायर। हमने अभी निकाला था ना कि A square equal to n into A आता है, यूज कर लो value, A square equal to n A बना मेरे पास, एन से एन कैंसिल हुआ 1 बाय n into ए बनता है, which means b square equal to b मेरे पास आ रहा है, यानी कि b मेरे पास एक आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स बनती है। तो हमें एक बात सीखने को मिली, जैसा हम लोगों ने यहाँ पहले एग्जाम्पल में किया था, जब n को 2 लिया था तो हर जगह हाफ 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 रखा तो आपके पास मिली मैट्रिक्स A जो कि बन रही है आइडेम्पोटेंट। अगर 3 क्रॉस 3 ऑर्डर रखते तो 1/3 1/3 1/3, हर जगह 1/3 रख दो तो आपके पास बन जाएगी एक आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स। बनाना आ गया, हमारे पास एग्जाम्पल तैयार होते जा रहे हैं आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स के। अब हमारे पास अगर हम लोग एक मैट्रिक्स देखते हैं A, यहाँ पर 1/3 ले लिया हम लोगों ने और यहाँ पर कुछ एंट्रीज हैं, A1 1 2 है, A2 2 2 है, A3 3 मेरे पास 2 आ रहा है। यानी कि अगर आप लोग ध्यान से ऑब्जर्व करें कि मेरे पास 3 क्रॉस 3 ऑर्डर की मैट्रिक्स है तो A11 A22 और साथ में मेरे पास A33, ये तीनों 3 - 1 आ रहे हैं और बाकी सभी जगहों पर हम लोगों ने -1 रखा है। तो ये मैट्रिक्स हमारे पास अगर आप स्क्वायर निकालते हैं तो a square equal to a मुझे दे रही होती है, यानी कि आइडेम्पोटेंट बनती है। एग्जाम्पल नंबर 5 से मोटिवेशन लेकर हम लोग बना सकते हैं इसका जनरल फॉर्म। ध्यान से देखना, अगर आप यहाँ पर n cross n order की मैट्रिक्स लेते हैं, बाहर बिठा दिया 1/n, जैसे यहाँ पर 1/3 बैठा हुआ था और मेरे पास a11 a22 ann आप लोगों ने ले लिए n - 1, बाकी सभी जगहों पर आपने -1 रख दिया, तो ये मैट्रिक्स हमेशा एक आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स बनती है। तो ये मेरे पास एक और एग्जाम्पल हमारे पास आ गया, क्लास ऑफ एग्जाम्पल हमारे पास बन गए। n की वैल्यू पुट करते रहो, यहाँ पर आपके पास नई नई आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स बनती चली जाएंगी। इन सारे एग्जाम्पल्स को सिर्फ आप लोगों को यहाँ पर ये नहीं है कि देख लेना है, इसे याद भी रखना है। इसका फायदा क्या होगा, मान लो कोई भी सवाल आपके पास आ गया, कह दिया गया वहां पर कि ए एक आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स है, तुरंत वहां पर इन एग्जांपल्स में से किसी का यूज करके आप ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते हो। तो इसे याद रखना है कि कैसे कैसे बनाई जा सकती है आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स मेरे पास। अब बात करते हैं कि अगर मेरे पास एक मैट्रिक्स आइडेम्पोटेंट है तो उससे कुछ खास प्रॉपर्टीज निकल कर आती है, उन सारी प्रॉपर्टीज को साथ में मिलकर देखते हैं। पहली प्रॉपर्टी हमारे पास आती है बड़ी खास कि अगर मेरे पास A idempotent है तो हमेशा I minus A idempotent बन रहा होगा। हम लोगों ने एक नाम रख दिया मैट्रिक्स B मेरे पास, which is equal to I minus A। अगर मेरे पास A idempotent है तो I minus A मेरे पास हमेशा आइडेम्पोटेंट बनेगा। अब इसका प्रूफ करना ही बड़ा आसान है। कैसे? आप B square कर दीजिए, B square क्या बनेगा, I square minus A square, I square plus A square minus 2ai मेरे पास यहां पर बन रहा होगा, यानी कि मेरे पास I minus अपने पास यहां पर बन जाएगा I plus A square था माइनस 2ai था, तो I minus 2a मेरे पास ये बन रहा है, प्लस में हमारे पास a idempotent आता है तो a square equal to a बन जाएगा, यानी कि लास्ट में ये i minus ए ही बन रहा होगा मेरे पास, यानी कि b square equal to b मेरे पास बन रहा है, which means this matrix B is an idempotent matrix। और सेम कहानी हमारे पास अगर आप a into b करते हैं और b into a करते हैं, हमेशा मेरे पास एक जीरो मैट्रिक्स बन रही होगी। सेकंड प्रॉपर्टी मेरे पास काफी खास बताती है, ये हमें कहती है कि अगर आप लोगों के पास A और B दो स्क्वायर मैट्रिसेस हैं ऑर्डर n की, और ये दो कंडीशन यानी A into B equal to A है और B into A equal to B आ रहा है, ये दोनों कंडीशंस मेरे पास सेटिस्फाई हो रही हैं, तो हमारे पास हमेशा A square equal to A आएगा, B square equal to B आएगा, दोनों मैट्रिसेस मेरे पास आइडेम्पोटेंट आने वाली है। बड़ा इंटरेस्टिंग सा अपने पास ये प्रॉपर्टी है। मैं सजेस्ट करूंगा सभी लोगों को कि आप इसका प्रूफ लिखें, ये आपका होमवर्क है, इसका प्रूफ लिखें और शेयर करें साथ में कि हाँ हम लोग प्रूफ कर चुके हैं। ठीक है, छोटा सा होमवर्क आप लोगों के लिए। थर्ड प्रॉपर्टी हमारे पास आती है कि अगर आपके पास दो मैट्रिसेस हैं ए एंड बी, ठीक है, A square equal to A है, B square equal to B है and A B equal to B आ रहा है, यानी कि मेरे पास ए एंड बी कम्यूट कर रही हैं, तो हमारे पास ए बी का होल स्क्वायर अगर आप निकालोगे वो आएगा ए बी इंटू ए बी, हाँ या ना। हम लोग जानते हैं कि मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन मेरे पास कम्यूटेटिव होता है नेचर में, यानी कि मेरे पास B A equal to A B यहाँ पर हमारे पास एसोसिएटिव होता है और साथ में यहाँ पर कम्यूटेटिविटी गिवन है हमारे पास। तो मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन के एसोसिएटिव होने की वजह से मैं इसे लिख सकता हूं A into B A into B, और बी ए हम लोगों ने देख लिया कि ए बी के बराबर गिवन है, इसको यूज कर लो, यानी A into A B into B मेरे पास बन गया, which means कि मेरे पास ए स्क्वायर बी स्क्वायर बन गया, A square equal to A है, B square equal to B है, यानी कि ए इंटू बी के बराबर आ गया। तो हमें एक बात नजर आई कि ए बी का होल स्क्वायर ए बी के बराबर आ रहा है, which means कि ए बी मेरे पास एक आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स बनेगा। यानी कि खास बात, अगर ए और बी आइडेम्पोटेंट है तो ए इंटू बी का आइडेम्पोटेंट बनना हमारे पास जरूरी नहीं है। बट हमारे पास अगर हम लोग बात करते हैं कि अगर ए और बी आइडेम्पोटेंट होने के साथ साथ A B equal to B A आ जाता है तो पक्का मेरे पास ए इंटू बी एक आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स बन रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारे पास P4 क्या है? प्रॉपर्टी नंबर 4 फिर से काफी आसान प्रॉपर्टी है कि अगर मेरे पास ए और बी दो आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स आती हैं तो हमेशा हमारे पास अगर हम लोग ए प्लस बी के बारे में बात करते हैं वो आइडेम्पोटेंट बनेगा if and only if A B equal to B A तो हो, साथ में मेरे पास ये दोनों बन रही हो जीरो मैट्रिक्स, तब हमारे पास ये बात सच आ रही होगी। Then property number 5 हमें एक बड़ी खास बात बताती है कि अगर ए आइडेम्पोटेंट मेरे पास है तो ए स्क्वायर ए बनेगा, A cube A square into A आएगा, यानी कि आपके पास ए इंटू ए आएगा, which means eventually वो ए स्क्वायर बनेगा और फिर से वो ए के बराबर आ जाएगा। इसी तरीके से प्रोसेस चलती रहेगी, A square equal to A, A cube equal to A, A की पावर 4 इक्वल टू ए, ए की power m equal to A for every m in natural number. Property number 6 हमारे पास आती है, एक बड़ी शानदार प्रॉपर्टी कि अगर मेरे पास ए कभी भी एक आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स आ रही है और के और एल मेरे पास दो रियल नंबर हैं तो K I plus L A raise to power n हमारे पास, मैं इसे इस फॉर्म में लिख सकता हूं, k raise to power n into identity matrix plus मेरे पास k plus L की पावर n minus k की पावर n into a।
इसका बड़ा शानदार एग्जाम्पल हम लोग देखने जा रहे हैं, एप्लीकेशन इसकी बड़ी शानदार है। एक आपको क्वेश्चन दे दिया जा रहा है कि एक मैट्रिक्स है आपके पास है और ये लिमिट निकालने को कहा जा रहा है। हमें पहली बात सीखने वाली बनती है कि अगर हम लोग यहाँ पर a की पावर n करते हैं तो ऐसा नहीं होता कि हर एंट्री की पावर n मेरे पास बन जाए, ये बात हमारे पास गलत होती है। अगर a आती है मेरे पास एक डायगोनल मैट्रिक्स तब हम लोग ऐसा कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं कर सकते हैं। बट इसको सोल्व कैसे करें, अगर आप लोग ध्यान से ऑब्जर्व करें जो मैट्रिक्स A मेरे पास बनती है उसे मैं लिख सकता हूं हमेशा 3i plus 4b के फॉर्म में इस केस में, क्योंकि ध्यान से देखना 3 प्लस 4/2 यानी 5 बन जाएगा, then अपने पास 0 प्लस 4/2 2 बन जाएगा a12, ये बराबर आ रहे होंगे मेरे पास। यानी कि आप यहाँ पर a की पावर n जब निकालेंगे तो वो 3i plus 4b की पावर n ही मेरे पास बन रहा है, यानी कि वो मेरे पास 3 की power n into i plus 7 की पावर n minus 3 की पावर n into b बन रहा है। अब यहाँ पर ध्यान से देखें, अगर हम लोग a की पावर n निकाल रहे हैं यहाँ पर, इसमें जस्ट i की वैल्यू पुट कर दो और b की वैल्यू पुट कर दो, ऐड कर दो, ये मैट्रिक्स बनके तैयार हो जाएगी। हमें निकालना क्या था, निकालनी है limit n tends to infinity 1/7 की पावर n into a की पावर n, multiply कर दो 1/7 की पावर n के साथ, लिमिट अप्लाई कर दो, ऊपर से कॉमन आएगा 7 की पावर n हर एक केस में, नीचे बैठा 7 की पावर n अपने पास हर केस में, और आपके पास बनेगा 3/7 की पावर n numerator में हमेशा। हमें पता है ना limit n tends to infinity a की पावर n मेरे पास 0 बनता है, अगर a -1 से 1 के बीच में हो, यूज करो और आपके पास आंसर बनके तैयार हो जाएगा। हाफ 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 हाफ, हर जगह हाफ आ रहा होगा, which means option C मेरे पास यहाँ पे सही जवाब बनेगा। इसी क्वेश्चन के साथ आप लोगों के पास सेम मैट्रिक्स A है, आप लोगों को चेक करना है कि यहाँ पर क्या आंसर बन रहा होगा और कमेंट्स में बताना है। और एक क्वेश्चन और आप लोगों के लिए बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, ध्यान से ट्राई कीजिएगा, जल्दबाजी में गलती मत कीजिएगा कोई भी। आपको कह दिया गया कि ए मेरे पास एक नॉन नल आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स है, यानी कि ए मेरे पास जीरो मैट्रिक्स नहीं है बट आइडेम्पोटेंट बनती है। तब पूछ रहे हैं कि हमारे पास इनमें से कौन सी बात फॉल्स आ रही होगी। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे, सारी प्रॉपर्टीज, सारी बातें हमारी आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स को लेकर आप लोगों को क्लियर हो रही हैं। अब इसमें हमारा आंसर क्या बनता है आप लोगों को ये बताना है कमेंट्स में। मुझे उम्मीद है कि आपको इस पूरे के पूरी वीडियो में सारी बातें जो हम लोगों ने सीखी वो समझ में आ गई होंगी। कहीं कोई दिक्कत हो कमेंट्स में आप लोग बता सकते हैं। और अगर आने वाले समय में आप लोगों को चाहिए कि हम लोग ऐसे और अपने जो कॉन्सेप्ट्स हैं महत्वपूर्ण उनको एक ही वीडियो में, शॉर्ट वीडियो में कंप्लीट कर दें, उसके बारे में सारी बातें सीख लें, तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और इसी तरीके से हम लोग चीजें आगे लेकर जा रहे होंगे। जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को देखा है तो मुझे उम्मीद है कि उन्हें मजा आया होगा, और चैनल को उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाते करते जाइएगा। साथ में इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और अपने दोस्तों से शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much.